खबरों में आगे बढ़ते हैं। मोतिहारी के हुई पैक्स हत्या, पवन गुप्ता की हत्या के बाद पुलिस की कार्रवाई पर राजनीति शुरू हो गई है। इसी मामले में अब मोरवा विधायक रणविजय साहू, कल्याणपुर विधायक मनोज यादव, नरकटिया विधायक शमीम अहमद सहित अन्य नेताओं ने पुलिस कार्रवाई की उच्च स्तरीय जांच कराने की मांग की है। नेताओं का कहना है कि इस मामले को विधानसभा में उठाया जाएगा। आपको बता दें कि सोलह मार्च को पैक्स अध्यक्ष पवन गुप्ता की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इसके बाद स्थानीय लोगों ने प्रदर्शन किया था। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज की और हवाई फायरिंग की। इस दौरान पुलिस ने चौवन लोगों को गिरफ्तार भी किया था।
जी के माताजी और पिताजी और परिवार के इस घटना से हम लोग इतनी मर्माहत है। राष्ट्रीय जनता दल परिवार और महागठबंधन परिवार पूरा दुखी। हम न्याय के लिए हम न्याय के लिए चूंकि राष्ट्रीय जनता दल एक गरीबों की पार्टी है और हमेशा न्याय के लिए यह पार्टी लगातार संघर्ष किया है। तो आज पूरी घटना का अवलोकन करने के बाद जिस प्रकार से इनकी हत्या की गई, पवन गुप्ता की, पैक्स अध्यक्ष थे वो और हमारे राष्ट्रीय जनता दल से जुड़े हुए लोग थे।
और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता धनंजय है फोन लाइन पर। धनंजय, अब यह मामला राजनीतिक रंग लेता जा रहा है, तो क्या कुछ विधायक जो हैं और नेता लोग हैं क्या कुछ मांग कर रहे हैं इस मामले को लेकर?
देखा जाए मंजूर मंजरी कि ये मोतिहारी के हरसिद्धि के जो मटियरिया पैक्स अध्यक्ष पवन गुप्ता की जो सुपारी किलर के द्वारा हत्या कर दी गई है और उस हत्या में आक्रोशित ग्रामीणों के द्वारा जो पुलिस के साथ जो लड़ाई हुई है, यूं कहा जाए कि पुलिस की गुंडागर्दी के खिलाफ आक्रोशित ग्रामीणों के द्वारा जो पथराव हुआ उसमें पुलिसकर्मी भी जख्मी हुए।
जी, अब विधायक नेता जो हैं, विपक्ष के नेता और विधायक भी अब पुलिसिया कार्रवाई पर सवाल उठा रहे हैं।
मोतिहारी
वो कह रहे हैं कि इनकी जांच कराई जाए, लेकिन किस कार्रवाई की बात कर रहे हैं? जो चौवन लोगों की गिरफ्तारी हुई है जिस दिन हंगामा हुआ हत्या के बाद, उस पर कार्रवाई की बात कर रहे हैं या पुलिस हत्या के मामले में जो कार्रवाई की है उस पर कार्रवाई की बात, न्यायिक जांच की बात कर रहे हैं?
जी, देखा जाए इसमें ये जो विपक्षी दल के जो भी लोग हैं, या पक्ष वाले हैं या विपक्ष वाले हैं या सरकार में जो मंत्री और विधायक के रूप में अभी वर्तमान में हैं, ये जितने भी लोग वहां पे पहुंच रहे हैं, तो यूं कहा जाए कि पवन गुप्ता के शव के साथ ये सियासत की राजनीति जारी है।
जी जी सवाल धनंजय, आप पहले सवाल को पहले सुन लें।
और जो यहाँ पे
सवाल यह है हमारा कि न्यायिक जांच की बात कर रहे हैं, उच्च स्तरीय जांच की मांग कर रहे हैं। उच्च स्तरीय जांच की बात किस मामले पर कर रहे हैं? हत्या के बाद जो चौवन लोगों पर कार्रवाई हुई काफी वहां पे हंगामा हुआ तो इस पर कार्रवाई की बात कर रहे हैं, कार्रवाई पर न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं या फिर हत्या पर जो कार्रवाई पुलिस ने की है उस पर जांच की बात कर रहे हैं?
जी, देखा जाए इसमें जो हत्या हुई है, पवन गुप्ता की जो हत्या हुई है, उस पर भी न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं और हत्या पीड़ित परिवारों और निर्दोष लोगों के साथ जो पुलिस की जो गुंडागर्दी की गई है और असहाय और मजलूम लोगों को जो पीट पीट कर, यहाँ तक कि जो अंधे लोग हैं और बहरे लोग हैं, जिसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं, उनको जो कपड़ा फाड़ के जो पीटा गया है, उसके भी खिलाफ ये लोग उच्च स्तरीय जांच की मांग कर रहे हैं कि दोनों मामले में इसकी जांच हो।
जी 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 जी
और मुखिया की जो गिरफ्तारी हुई है उस गिरफ्तारी को भी लेकर कि क्या वो दोषी हैं या निर्दोष हैं। तो यूं कहा जाए कि ये तीनों मामले में जांच, उच्च स्तरीय जांच को लेकर ये सारे राजनीतिक दल के जो लोग पहुंच रहे हैं वहां पर ये आवाज बुलंद करने में लगे हैं। जी मंजू।
जी धनंजय, तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया आपका। तो आपको बता दें कि मोतिहारी में पैक्स अध्यक्ष की हत्या अब राजनीतिक रंग लेने लगी है। तमाम नेता, विपक्ष नेता वहां मौजूद पहुंच रहे हैं और परिजन से मुलाकात करने के बाद उच्च स्तरीय जांच करवाने की बात कर रहे हैं पुलिसिया कार्रवाई पर। छपरा में मांझी के विधायक सत्येंद्र यादव की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। दरअसल कोपा के JDU नेता तारकेश्वर सिंह हत्याकांड मामले में छपरा के विशेष अदालत ने विधायक सत्येंद्र यादव के खिलाफ जमानत याचिका खारिज करते हुए गैर जमानती वारंट जारी करने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि तारकेश्वर सिंह का शव दो जुलाई दो हज़ार सात को गांव के बाहर खेत में बरामद हुआ था। झारखंड के जमशेदपुर में एम जी एम थाना क्षेत्र की टीम ने जेंट्स पार्लर में छापेमारी करते हुए छह महिला और एक पुरुष को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी यहां पर गोरख धंधा चलाया जा रहा है। इसी पर पुलिस ने छापेमारी की। गिरफ्तार महिलाओं और पुरुष से पुलिस पूछताछ कर रही है। मुजफ्फरपुर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल पुलिस ने तेल कटवा गिरोह के आठ अपराधियों को हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। इस मामले में एस एस पी जयंत कांत ने बताया क्या कि लंबे अरसे से अपराधी फरार चल रहे थे, जिसके बाद पुलिस ने जाल बिछाकर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की। वहीं गिरफ्तार अपराधियों के पास से कई हथियार, लूट की वाहन सहित अन्य सामग्री जब्त की गई है। तो आपको बता दें कि मुजफ्फर पुलिस लगातार कार्रवाई कर रही है, अपराधियों पर नकेल कसने की कोशिश की जा रही है और एस पी जयंत कांत लगातार थाना प्रभारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक कर रहे हैं, जिस पर ताज़ा सफलता तेलकटवा गिरोह के कई सदस्यों को गिरफ्तार करने में लगी है।
और इनके साथ कई हथियार भी जब्त किए गए हैं। तो यानी कि पुलिस एक्शन में है और पुलिस लगातार अपराधियों पर नकेल कसने की कार्रवाई में जुटी हुई है। वहां पर रात्रि गश्ती बढ़ाई गई है। तमाम थाना प्रभारियों को अपने थाना क्षेत्र में अपराधियों पर नजर रखने की बात कही है। साथ ही अपराधियों पर नकेल कसने की बात भी कही गई है। साथ ही होली को देखते हुए शराब माफियाओं और अन्य गिरोहों पर, अन्य कुख्यात अपराधियों पर नजर रखने की बात एस एस पी के द्वारा कही गई है। बिहार शरीफ में किशोर न्याय परिषद के मजिस्ट्रेट मानवेंद्र मिश्रा ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। दरअसल मामला हिलसा का है, जहां सरस्वती पूजा में शामिल होने गई किशोरी अपने प्रेमी के साथ फरार हो गई थी। किशोरी के पिता ने ग्यारह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को हिलसा थाने में युवक के खिलाफ अपहरण का मामला दर्ज करवाया था, जिसके बाद उन्नीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को यह मामला न्याय परिषद पहुंचा। इसी मामले में मजिस्ट्रेट ने महज तीन दिनों के अंदर ही नाबालिग पति पत्नी को साथ में रहने का फैसला सुना दिया। आपको बता दें कि इससे पहले भी मानवेंद्र मिश्रा कई ऐतिहासिक फैसले सुना चुके हैं। कटिहार जिले के मैरा गांव में एक अधेड़ व्यक्ति की धारदार हथियार से हत्या कर दी गई। मृतक की पहचान इमली टोला के निवासी मोहम्मद सुल्तान के रूप में की गई है। बताया जा रहा है कि मृतक डीजल और केरोसिन का व्यापार करते थे। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। झारखंड के गुमला के एक बड़ा लोरो गांव में एक वृद्ध दंपति पर डायन बिसाही का आरोप लगाकर गांव से मारपीट कर बाहर निकाल दिया गया, जिसके बाद बिरासी वर्षीय महली उरांव और सतहत्तर वर्षीय बुधनी देवी पुग्गू पंचायत स्थित अपनी बेटी के घर में पिछले तीन सालों से रहने पर मजबूर हैं। वहीं मीडिया से बातचीत भी बुजुर्ग दंपति ने की और बताया कि गांव के लोगों ने उनकी जमीन हड़पने की नीयत से डायन बिसाही का आरोप लगाकर उन लोगों को गांव से बाहर निकाल दिया। घटना की सूचना मिलने के बाद एक संस्था ने बुजुर्ग दंपति से मुलाकात करते हुए न्याय दिलाने की मांग की, जिसके बाद जिले के उपायुक्त ने टीम गठित कर मामले की छानबीन कर रही है। झारखंड के लातेहार जिले के एन एच पचहत्तर पे रांची मेदिनीपुर मुख्य मार्ग पर सड़क हादसे में एक पुरुष और महिला गंभीर रूप से जख्मी हो गए, जिसके बाद दोनों को सदर अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बताया जा रहा है कि दोनों साइकिल के साथ सड़क पर पार कर रहे थे, इसी दौरान तेज रफ्तार कार की चपेट में आने से हादसा हुआ। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस ने कार को जब्त कर लिया है।
तो आपको बता दें कि लातेहार की खबर है, जहां दो लोग घायल हुए हैं। और अब बात टैक्स की करते हैं। मार्च महीने में टैक्स वसूली का लक्ष्य हासिल करने के लिए अब एक बार फिर से वाहन चेकिंग अभियान की शुरुआत होने जा रही है। पच्चीस मार्च से PATNA में विशेष वाहन चेकिंग अभियान की शुरुआत होगी। इस अभियान में बगैर लाइसेंस, बगैर हेलमेट, बगैर सीट बेल्ट लगाए और ट्रिपलिंग समेत अन्य नियमों को तोड़ने वालों पर जुर्माना लगेगा। इसके अलावा बगैर परमिट के ऑटो और टेम्पो चलाने वालों पर भी PATNA की ट्रैफिक पुलिस की कड़ी नजर रहेगी। यह अभियान पच्चीस मार्च से दस दिनों तक जारी रहेगा।